हेलो दोस्तों, आप आप सब कैसे हैं? आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम सीताफल की सब्ज़ी बनाते हैं। उसको हम काशी फल भी बोलते हैं और सीताफल भी बोलते हैं फ्रेंड्स। अब हमने कढ़ाई गरम करके उसमें ऑयल डाल के और जीरा, हल्दी, मिर्ची डाल दी है। उसके बाद हम इस काशी फल को उसमें डाल देते हैं फ्रेंड। फ्रेंड, काशी फल कई तरीके से बनाया जाता है। इसमें छोले डाल के भी बनाया जाता है, चने की दाल डाल के भी बनाया जाता है, प्याज डाल के भी बनाया जाता है, लेकिन हम इसे ऐसे ही सादा बना रहे हैं। और हमने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। देखिए, अब इसको हम चला देते हैं। काशी फल की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। काशी फल की सब्ज़ी खट्टी मीठी भी बनती है और पूड़ी के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है खाने में फ्रेंड्स। और जब पूड़ी बनती है तो हम काशी फल की सब्ज़ी ज़रूर बनाते हैं, वो भी खट्टी मीठी वाली। काशी फल की सब्ज़ी को हम नाश्ते में बना रहे हैं और अपने लिए आटा लगा रहे हैं और, और काशी फल की सब्ज़ी बना रहे हैं और बच्चों के लिए ये बेसन का चीला बना रहे हैं। इसमें हमने धनिया मिर्ची डाल रखी है और भी सौंफ डाल दो, कुछ भी अजवाइन भी डाल दो, जो अपने स्वाद अनुसार कुछ भी मसाला ऐड कर सकते हैं हम इसमें। तो देखिए अब हम ये बच्चों का नाश्ता बना रहे हैं और हमारी भी सब्ज़ी जब तक बन जाएगी स्लो गैस पे, उसके बाद हम भी आटा लगा लेंगे और पराठा सब्ज़ी हो जाएगा नाश्ते में। और देखिए एक चीला हमने पसार दिया है तवे पे और जब तक इसमें थोड़ा सा कड़कपन आ जाएगा इसके बाद हम इसमें ऑयल डाल देंगे थोड़ा सा किनारी से। वैसे ना ये बगैर ऑयल के भी अच्छा बन जाता है फ्रेंड्स और बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। और इसमें आलू भी भर सकते हैं, पनीर भी भर सकते हैं, कुछ भी भर सकते हैं इसमें, स्टेप वाला भी बना सकते हैं, कैसा भी बना लो फ्रेंड, पर ये हम प्लेन वाला बना रहे हैं। और खट्टी मीठी चटनी के साथ बहुत अच्छा लगता है ये और हैवी भी काफ़ी हो जाता है फ्रेंड्स ये। फ्रेंड्स चीला दाल का भी बनाया जाता है और बेसन का भी बनाया जाता है, आटे का भी बना लो, मीठा भी बनता है, सब तरह का चीला तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। बदल बदल के बनाते रहिए। वैसे मूंग की दाल का भी बहुत अच्छा लगता है और मीठा भी अच्छा लगता है। जो आटे में गुड़ चीनी डाल के बनाते हैं वो भी बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। देखिए अब हमारा एक तरफ से चीला तैयार हो गया है और जब तक हम इसको फ्रेंड दही से भी खा सकते हैं। जैसे हम थर्सडे को व्रत रखते हैं ना, तो फीका चीला बना के दही से भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स ये।
लेकिन इसमें हमने सब कुछ डाला हुआ है। नमक, मिर्ची, हल्दी सब कुछ डाला हुआ है इसमें हमने। हरा धनिया, हरी मिर्ची भी डाली हुई है। तो ये खाने में और स्वादिष्ट लगेगा, अच्छा लगता है। चाय के साथ भी खा लो, कैसे भी खा लो फ्रेंड। और फ्रेंड आप सब कैसे हैं और आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है फ्रेंड, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करते रहिए। प्लीज़ फ्रेंड्स, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और जिसने सब्सक्राइब बटन नहीं दबाया वह आप दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो आपको जल्द से मिल जाएगी। शेयर, सब्सक्राइब, लाइक सब कीजिए फ्रेंड्स। देखिए हमारा चीला बन गया है। अब हम इसके बाद हम इसको कड़क करना है, थोड़ा सा धीरे धीरे गैस पे इसको पलटते रहेंगे तो ये कड़क हो जाएगा, काफ़ी अच्छा हो जाएगा। देखो अब हमारा चीला बिल्कुल तैयार है बेसन का। अब इसमें हम चटनी वटनी लगा के देखो अब बहुत अच्छा लग रहा है। देखो कलर कितना अच्छा है इसका, दोनों तरह की चटनी है, खट्टी मीठी। अब हम बच्चों को देने जा रहे हैं। प्लीज़ दोस्तों आप भी आ जाइए। और देखिए इधर से भी बहुत अच्छा सिका हुआ है कड़क, और उधर से भी बहुत अच्छा बना हुआ है। देखो दोनों तरफ से अच्छा बना हुआ है। और और भी इसमें कोई भी चीज़ मीठ चटनी है, मीठी, वो खट्टी चटनी, हरे धनिए की चटनी, लेकिन ये हमने ना गुड़ वाली चटनी बनाई है, खट्टी और एक गुड़ की मीठी।